आप सभी का basic lovers चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती शून्य जनपद के विषय में आपको बताने जा रहे हैं कि जो शिक्षक बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में नियुक्त हुए हैं उनको नियुक्त के बाद प्रथम salary कितनी मिलेगी। सात सालों के कठिन संघर्षों के बाद आखिरकार अंत में कामयाबी मिल ही गई। जो भी शिक्षक बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में नियुक्त हुए हैं उनका ग्रेड पे बयालीस सौ होगा, बेसिक पे पैंतीस हज़ार चार सौ होगा। इस समय जो महंगाई भत्ता है डी ए वो छियालीस परसेंट चल रहा है, जो कि बेसिक पे का छियालीस परसेंट होता है। एक तरीके से प्रतिशत का सवाल जैसे लगाते हैं, पैंतीस हज़ार चार सौ गुणे छियालीस बटे सौ, दो जीरो से दो दो जीरो कट जाएंगे, तीन सौ चौवन में छियालीस का गुणा कर देंगे तो आ जाएगा सोलह हज़ार दो सौ चौरासी। और आपको H R A house rent allowance आपको ग्रामीण क्षेत्र के लिए तेरह सौ चालीस रुपये मिलता है, जो कि शहरी क्षेत्रों के लिए ज़्यादा होता है। इस प्रकार हम कुल salary की ग्रास मंथली salary की गणना करेंगे, जो कि टोटल होता है तिरपन हज़ार चौबीस रुपया, जिसमें से आपका बेसिक पे पैंतीस हज़ार चार सौ, बेसिक पे का छियालीस परसेंट जो कि डी ए होता है सोलह हज़ार दो सौ चौरासी रुपये, एच आर ए तेरह सौ चालीस रुपये, इनको जब जोड़ेंगे तो आएगा तिरपन हज़ार चौबीस रुपये। और यदि आप एन पी एस जो नेशनल पेंशन सिस्टम या स्कीम आप कुछ भी कह लीजिए जो है, जो शिक्षक कटवाएंगे तो पाँच हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये कटेगा, जो कि बेसिक पे प्लस डी ए का दस परसेंट होता है, वो आपकी salary से कटेगा और गवर्नमेंट उसमें चौदह परसेंट मिलाती है। इस प्रकार दस परसेंट और चौदह परसेंट चौबीस परसेंट आपके एन पी एस अकाउंट में जमा होगा और जब आप रिटायर होंगे तो साठ परसेंट आपको मिल जाएगा और चालीस परसेंट शेयर मार्केट में लगा के उसकी पेंशन में देगी। इस प्रकार सब कुछ कटने फिटने
इस प्रकार सब कुछ कटने फिटने के बाद आपके जो हाथ पे salary आएगी वो सैंतालीस हज़ार आठ सौ छप्पन रुपये मिलेगी। यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के लिए लाइक करें। आगे ऐसे ही हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाकर लाते रहेंगे। धन्यवाद।